दोस्तो आईपिल 2024 का आउक्षन जो है वो बहुत ही जल्द होने वाला है 19 दिसंबर को आईपिल 2024 का आउक्षन हम सभी को देखने को मिलेगा इस वोड़े के अंदर मैं आप सभी को बताऊंगा वो पेर जिन पर RCB के टीम 100% बिडिंग याने की बोली लगाने वाली है आईपिल 2024 के निलामी के अंदर कौन ऐसे के लाड़े जिनको RCB के टीम निलामी में शामिल करेगी किन पर RCB के टीम ओल आउट जा सकती है आउक्षन में सभी चीज़े जानेंगे तो अगर आप लोग RCB के टीम के फैन हो और आईपिल 2024 की रेगुलर अपडेट्स माना चाहते हो तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन नहीं है चलिए दोस्तो वीडियो को अब शुरू करते हैं दोस्तो आईपिल 2024 की निलामे के अंदर RCB के टीम 23 करोण का पर्स बैलेंस लेकि जाएगी यह जो पर्स बैलेंस है यह उतना जादा नहीं है और नहीं उतना कम है यानि कि यह जो पर्स है वो एवरेज पर्स रहेगा RCB के टीम का और इस पर्स के साथ भी RCB के टीम को जो है वो बड़ीया प्लेयर्स मिल सकते हैं अब RCB के टीम के टार्गेट लिस्ट के हम लोग बात करें तो सबसे पहले आप सभी को बता देगी RCB के टीम के टीम के स्क्वाड के अंदर है वो पहले ही पाँच ओवर्सीस प्लेयर्स मौजूद है जिन में से चार जो है वो बैट्समेन है फैप्र प्लेसीस गलेन मैक्सवेल विल जैक्स और Cameron Green ये चार ओवर्सीस बैट्समेन RCB के टीम के स्क्वाड में पहले से ही मौजूद है और एक ओवर्सीस बालर जिनका नाम है प्लेस टॉप ले ये भी RCB के टीम के स्क्वाड में है यानि कि अब RCB के टीम को जादा से जादा तीन overseas player और चाहिए auction के अंदर और ये तीन जो है वो हम सभी को baller और all rounder देखने को मिलेंगे किसी भी batsman को RCB के team मुश्किल से target करेगी क्योंकि आपके पास पहले ही 5 overseas batsman team के अंदर मौझूद है तो चली दोस्तो हम लोग बात करते हैं RCB के कौन होने वाले हैं target IPL 2024 की निलामी के अंदर तो set 1 में जो player रहेंगे यानि कि जिन पे सबसे पहले बोलियान लगेगी शायद RCB के team उन में से किसी को भी target ना करें set 2 के हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर RCB के टीम के चार target रहेंगे पहले होंगे पैट कमींस, दूसरे होंगे कोईट जी, तीसरे होंगे हर्शल पटेल, चौथ होंगे शारदूल ठाकूर तो यह वो चार ऐसे player है दोस्तो जिनको RCB के team जो है वो target करने वाली है और यहाँ पर शायद हो सकता है कि RCB के team इन में से किसी एक game boss को team के अंदर शामिल भी कर दे हाला कि दोस्तो आप सभी को भी पता है कि बाकी की 9 team में भी है जो की bidding करने आई यह option के अंदर तो obviously बात है वो सारी team इन players पर bidding करेगी पैट कमिंस और गिराल कोईजी जैसे players पर यहाँ पर heavy bidding होने वाली है सभी टीमों द्वारा अब दोस्तो आप सभी को मैं बताता हूँ कि set number 4 से RCB के team किन को शामिल करने वाली है किन को target करने वाली है तो यहाँ पर 5 ऐसे नाम है जो कि RCB के team के target list में है पहले नाम है लोकी फर्यूसन दूसरे है अलजारी जोसेफ तीसरे है शिवा माभी चौथे चेतन सकारिया और पांचवा नाम है मिचल स्टाक तो यह वो set रहेगा जहाँ पर RCB के team जो है काफी अपना पर्स जो है वो यहाँ पर खर्च करेगी क्योंकि set number 4 में काफी बढ़िया बढ़िया नाम है जो कि RCB के पर्स बैलेंस के एसाब से RCB के अंदर शामिल हो सकते हैं इंडियन पेसर की RCB के team को यहाँ पर नीड है क्योंकि सिराज के साथ एक इंडियन पेसर तो चाहिए ही तो यहाँ पर RCB के team जो है वो शीवा मावी चेतन सकारिया जैसे प्लेयर को टारगेट कर सकती है और इन पर definitely RCB के team जो है वो बोलिया लगाएगी इनके अलावा option है बेस्ट option है जिनको RCB के team शामिल कर सकती है auction के दिन और overseas में पर फिर यहाँ पर नाम आ जाता है मिचल स्टाक का लॉकी फर्गिसन का अलजारी जोसेफ का तो तीनों ही बड़िया नाम है लॉकी फर्गिसन का T20 स्टैट्स उतरा बड़िया नहीं है तो यहाँ पर मिचल स स्टाक और अलजारी जोसेफ RCB की टीम के नजर में जादा रहेंगे तो यह वो सारे नाम है यह वो में नाम है जो कि RCB की टीम टार्गेट करेगी और जिन पर RCB की टीम जो है वो 100% बोलियां लगाएगी IPL 2024 के auction में अब दोस्तों auction के दिन यहाँ पर dynamics जो है वो चेंज हो सक सकते हैं और जैसे RCB की टीम की auction की history रही है तो RCB की टीम से हम यह expect कर सकते हैं कि shocking नाम RCB की टीम में include हो जाएं खेर दोस्तों आप लोग अपनी opinion नीचे comment box में जरूर देना और साती में आप लोग ऐसे ही RCB की टीम के उपर और साती में IPL के उपर news और rumors पाने के लिए हमारे पहले news मिलती है auction के दिन भी live यहाँ पर आप लोग auction देख सकते हो तो आप लोग फटा फट जाके टेलिग्राम को जोईन चलूर भी जिएगा